हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। स्वागत है आप सभी का आपके और हमारे अपने प्लेटफॉर्म Exam Power के ऊपर। दोस्तों, आप सभी लोग जानते होंगे कि जो भी बच्चे टॉपर बनते हैं वो ध्यानपूर्वक पढ़ाई करते हैं, यानी ध्यान केंद्रित करके वो स्टडी करते हैं, फोकस करके वो स्टडी करते हैं, इसलिए वो टॉपर बनते हैं। अगर आप भी टॉपर बनना चाहते हैं तो आपको भी फोकस करके पढ़ना पड़ेगा, आपको भी ध्यान केंद्रित करके पढ़ना पड़ेगा। लेकिन अब इसी बीच एक सबसे जो टिपिकल चीज़ आती है वो ये है कि हमारा जो दिमाग है वो कितनी देर तक पढ़ाई कर सकता है या लगातार कितनी देर तक किसी चीज़ के ऊपर फोकस रह सकता है या फिर ध्यान केंद्रित कर सकता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि जो इंसान का दिमाग होता है वो लगातार कितने घंटे पढ़ाई कर सकता है। पढ़ाई करने का मतलब ये हुआ सिंपल सा यहाँ पे कि यहाँ पर मैं इसलिए बताने जा रहा हूँ कि पढ़ाई क्यों कर सकते हैं, मतलब कि हमारा पढ़ाई जो है वो एक ऐसी चीज़ है जिसके अंदर हमें ध्यान केंद्रित करके पढ़ने की जरूरत होती है, तभी हमारा रिजल्ट अच्छा आ पाता है। तो वही चीज़ हम यहाँ पे यूज करेंगे कि हमारा जो दिमाग है वो कितनी देर तक किसी चीज़ के ऊपर फोकस कर सकता है। इसलिए जो भी बच्चे इस टेक्निक को यूज करेंगे वो अपनी एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा अच्छा स्कोर करने वाले हैं, क्योंकि उनको पता चल जाएगा। कई बार क्या होता है ना कि हम पढ़ाई तो करते हैं, लगातार 3-4 घंटे पढ़ते हैं, लेकिन हमने मान लो जो 20 मिनट में पढ़ा था, जो 10 मिनट में पढ़ा था, वही हमारे माइंड में स्टोर होता है, बाकी तो स्टोर ही नहीं हुआ, तो बाकी का जो टाइम था वो वेस्ट हो गया। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं कि जो टाइम हमारा वेस्ट हो रहा है उसको हम यूज कर सकें, और उसको हम तभी यूज कर पाएंगे जब हमें सच में ये पता हो कि हमारा जो दिमाग है वो वास्तव में केवल इतने घंटे ही, केवल इतने टाइम के लिए ही किसी चीज पे फोकस कर सकता है। तो 1990 के दशक के अध्ययन के अंदर पता चला, यानी नाइनटीन नाइंटी, 1990 के अंदर एक अध्ययन हुआ था, एक चेकअप हुआ था, एक रिसर्च हुई थी इंसानों के दिमाग के ऊपर, जिसमें आपको ये बताया गया कि हमारा जो दिमाग है वो लगातार 90 मिनट तक किसी चीज़ के ऊपर फोकस कर सकता है, उसके बाद उसको 10 या 15 मिनट का ब्रेक चाहिए होता है। 90 मिनट तक आप पढ़िए, फिर 10-15 मिनट का ब्रेक लीजिए, फिर वापस आप 90 मिनट तक लगातार किसी चीज़ को फोकस कर सकते हैं। तो ये बात मैं नहीं कह रहा हूँ, ये 1990 का जो अध्ययन हुआ था, 1990 का जो रिसर्च हुआ था, वो डेटा आपको बता रहा है। तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।